हेलो फ्रेंड्स असलाम लेकुम कैसे हैं आप सब आई होप आप सब अच्छे होंगे अलहम्दलिल्ला मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ तो फ्रेंड्स आज आप सबी के साथ बहुत ही क्विक सी और हेल्दी सी रेसिपी शेयर करने वाली हूँ जिसके लिए हमने पैन में डाल दि सर्दियों का मौसे में जब गर्मा गरम मटर और आलू की घुबनी नहीं खाएंगे तो मज़ा नहीं आएगा तो प्याज जब थोड़ी सॉफ्ट हो जाएंगे ना तो चुटे-चुटे पीसे में मैंने आलू कटकी में उसे डाल देने हैं और थोड़ा सा इने फ्राइ कर जो कि बहुत ही जल्दी कुख हो जाते हैं और सड्यों के मौसे में मटर के पराठे घूमी और मटर पनी यह सारी रिसीपी अपने खाएगा तो मज़ा नहीं आता है तो मटर मैंने डाल दिये हैं दिक तो फ्रेश फ्रेश मटर है और मटर को डालने के बाद हमें डालना होग जब आपको लाइट नाश्ता करना हो तो या फिर आप स्नाक्स की तरह आप चाय के साथ भी से खा सकते हैं तो मैंने थोड़ा देर के लिए से ढख दिया है ताकि मटर और आलू दोनों अच्छे से कुख हो जाएंगे तो थोड़े दिर के बाद एक मिनट के बाद मीडियम के बाद मैंने आपको लिट को उपन करके इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है और जब यह कुख हो जाएंगे ना तो जब तक आलू तो अच्छे से कुख हो चुक हैं मर्टर भी आलमस्ट कुख हो चुक हैं और इनके कुख होने के बाद फ्रेम को हाई करके हम इसे अच्छे स भूनना होगा तभी अच्छा फ्लेवर आता है यह कुछ लहसन की पत्ते मैंने डाल दिये हैं और हरा धनिया डाल दिया है हरा धनिया तो इंपोर्टेंट होता है और लहसन के पत्ते डालने का एक सीक्रेट बात है कि लहसन के पत्ते डालने से यह थोड़ा हेवी नहीं करते है और यह काली मिर्च पाउडर भी मैंने डाल दिया है, रोस्टेट काली मिर्च पाउडर है, और इन सभी चीज़ों को डालने के बाद अच्छे से मिक्स करना है, और यह क्विक सी हेल्दी सी रेसिपी हमारी बनकर रेडी हो चुकी है, बिल्कुल भी टाइम नहीं लगता है, ब अगर अच्छी लगेगी तो लाइक कर दीजेगा, शेर कीजेगा और चैनल पर नए हैं तो जरूर सब्सक्राइब कीजेगा, मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, नेक्स्ट रेसिपी के साथ, तब तक के लिए अपना ख्याल रेखिए, बाई बाई, बाई, अल्ल